प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
क्रूस पर लटका दिया, श्रापित तुझको माना गया, हमारे अधर्मों के कारण यीशु तू कुचला गया। क्रूस पर लटका दिया, श्रापित तुझको माना गया, हमारे अधर्मों के कारण यीशु तू कुचला गया। वध हुआ मेमना धन्यवाद, यीशु तुझे आदर महिमा, यीशु राजा तेरा राज युग युग रहे।
आज का संदेश प्रभु के दास टीवी Antony Ankleshwar से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
प्रभु के नाम की स्तुति हो। शुभ संदेश के द्वारा परमेश्वर के जो वचन सुनते हैं सभी लोगों को हमारा अभिवंदन है। आज का मनन के लिए रोमियो का पत्रिका चौदह अध्याय की नौवीं कलम पढ़ने के लिए चाहता हूँ। रोमन्स चैप्टर 14 वर्स 9, क्योंकि मसीह इसलिए मरा और जी उठा कि वह मरे हुओं और जीवितों दोनों का प्रभु हो। प्रभु के नाम की स्तुति हो। रोमियो का पत्रिका चौदह अध्याय में हम देखते हैं कि पौलोस और विश्वासी लोगों को इस प्रकार कहते हैं, जो शंकास्पद जो बातें हैं उसमें न्याय नहीं करना है। जो शंका है, शक है, कुछ बात हुआ है उसमें बराबर हमको मालूम नहीं है, तो हम उस बातों में न्याय नहीं करना है। और इसका संबंध में नीचे का कलम में ये बातों हम दे सकते हैं। कुछ लोग शाकाहारी मनुष्य है जो साग खाते हैं और वेज खाने वाला है, वो नॉन वेज खाने वाला जो मांसाहारी लोग, जो वेज खाने वाला लोगों को ऊपर न्याय नहीं करना है। जो वेज खाने का वाला है वो लोग मांसाहारी नॉन वेज खाने वाला लोगों में न्याय नहीं करना है कि परमेश्वर दोनों को भी स्वीकार किया है और प्रभु यीशु मसीह का द्वारा ये लोगों को उद्धार दिया है।
जो शाकाहारी है वो ज़्यादा पवित्र है, इस प्रकार नहीं हो सकता है। जो नॉनवेज, जो मांसाहारी है वो भी बहुत पवित्र है और नहीं बोल सकता है। जो धन्यवाद का साथ में हम परमेश्वर ने दिया हुआ है भोजन को हम खा सकते हैं, जो भोजन का द्वारा परमेश्वर को महिमा मिलना। छोटी छोटी बातों में परमेश्वर का लोगों का बीच में कुछ टोकर का काम नहीं करना है, जैसे हम इसी प्रकार की छोटी बातों में और न्याय नहीं करना है। इसलिए यहाँ तो पौलोस ने इस प्रकार कहते हैं, क्योंकि मसीह इसलिए मरा और जी भी उठा कि वह मरे हुओं और जीवितों दोनों का प्रभु है। यीशु मसीह जो विश्वास में लोग जीने का बाद में मर गया है, वो लोगों को न्याय करने वाला हमारा प्रभु यीशु मसीह है। अभी जो पृथ्वी में विश्वास में जीवित रहते हैं वो लोगों को भी न्याय करने वाला हमारा प्रभु यीशु मसीह है। इतना भी नहीं, पूरे दुनिया में जो अविश्वासी लोग हैं अंतिम समय में वो लोगों का भी और न्याय करेगा प्रभु यीशु मसीह। विश्वासी लोग एक बार हम इस पृथ्वी का जीवन छोड़कर हम प्रभु का पास में जाते हैं, महिमासन का सामने हमारा न्याय होगा। हम इस देह में रहकर क्या-क्या बातें किया है उसका अनुसार हमारे जीवन में न्याय होगा। लेकिन हम एक बात हम इधर देख सकते हैं, जीवित रहने वाला जैसे मरे हुए का न्याय करने का अधिकार प्रभु यीशु मसीह का हाथ में है। इसलिए यीशु मसीह और मर भी किया और उसका बाद में जीवित हो गया। हम पहले कुरिन्थियों का पत्रिका 6 अध्याय की 19वीं आयत में इस प्रकार पढ़ते हैं, क्या तुम नहीं जानते हैं कि तुम्हारी देह पवित्र आत्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है और तुम अपने नहीं हो। हमारा देह परमेश्वर का आत्मा का मंदिर है, क्यों प्रभु यीशु मसीह हमको खरीदे हुए हैं। प्रभु यीशु मसीह का लहू से हमको खरीदा हुआ है। जो प्रभु यीशु मसीह में विश्वास किया लोग और परमेश्वर ने प्रभु यीशु मसीह का द्वारा खरीदे हुए लोग हैं। इसलिए हम और प्रभु यीशु मसीह का है। प्रभु यीशु मसीह हमारा न्यायाधीश है, हमारा न्याय करने वाला प्रभु है। इसलिए समय का पहले किसी का भी न्याय करना नहीं।
अगर कुछ कलीसिया में दुर्मार्ग में रहते हैं, खराब जीवन जी रहा है, वो हमको मालूम पड़ेगा तो उसमें हम डिसिप्लिन कर सकते हैं। लेकिन जो शक है, जो शंका है, उसमें हम न्याय करना नहीं है। इसलिए यह हम तो ये बातों को बता रहे हैं कि प्रभु यीशु मसीह न्यायाधीश, हमारा न्याय करने वाला प्रभु है। इसलिए पहले कुरिन्थी पंद्रह अध्याय की तीसरी और चौथी कलम में हम इस प्रकार पढ़ते हैं, इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी कि पवित्र शास्त्र के वचन के अनुसार यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मर गया और गाड़ा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जीव भी उठा है। प्रभु यीशु मसीह और बहुत सदियों का पहले से ही परमेश्वर का जो काम है वो प्रभु यीशु मसीह वचन में जो लिखा है उसका अनुसार प्रभु यीशु मसीह का मृत्यु है और पुनरुत्थान है। इस पुनरुत्थान की बात हम दे सकते हैं, हमारा उद्धार का कारण बने। यीशु मसीह पाप के लिए, पाप का निवारण के लिए एक बार तो मृत्यु पाया, लेकिन यीशु मसीह सजीवन हुआ। ये सब पवित्र शास्त्र का वचन का आधार पर हुआ है। हम कुलुस्सियों का पत्रिका में लिखा हुआ है, हम इस प्रकार पढ़ते हैं, और वही देह अर्थात कलीसिया का सिर है, वही आदि है और मरे हुओं में से जी उठने वालों में पहलटा की सब बातों में वही प्रधान ठहरे। प्रभु यीशु मसीह मृत्यु से सजीवन होकर पहले फल तरीके स्वर्ग में है, वो पहलटा है। सभी बातों में वही प्रधान ठहरा है, सभी बातों में, और उसको प्रदान और किया गया है। और विश्वासी लोगों को न्याय करना है, इस पृथ्वी में हमारे लिए दंड देकर चलाना है, जिस प्रकार की सारे बातों में उसको अधिकार दिया हुआ है। परमेश्वर उस अधिकार इसलिए दिया है कि इस पृथ्वी में पापी लोगों के लिए मरने के लिए अपने पुत्र को भेजा, मरने का बाद में तीसरे दिन जी उठा, इसलिए उस अधिकार प्रभु का हाथ में दिया हुआ है। इसलिए इस प्रभु को हम आराधना करते हैं और स्तुति करते हैं। इसलिए दो बातों में हम इसमें दे सकते हैं। एक बात है प्रभु हमारा सृष्टिकर्ता है, इसलिए हम सृष्टि इस बातों के अनुसार हम परमेश्वर को आराधना करते हैं। दूसरी बात है, प्रभु यीशु मसीह का लहू से हमको खरीदा हुआ है, हमको उद्धार मिला है, पाप का क्षमा मिला है, इसलिए हम इस प्रभु को आराधना करते हैं। और इतना भी नहीं, हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह हमारा न्याय करने वाला प्रभु है और मरे हुए लोगों को, जीवितों को और न्याय करने वाला प्रभु यीशु है। इसलिए इस प्रभु को हम आराधना करेंगे और स्तुति करेंगे। वही ही युगानुयुग आराधना के लिए योग्य है। प्रभु हमको सहायता करे, इस वचनों से प्रभु हमको आशीष करे। जय मसीह की।